क्वेश्चन कर रहा है the difference between the average amount of invested purchasing raw material, जो invest invested purchasing raw material से उसका एवरेज निकालना है 2012 से 2017 तक दिया गया है, और जो फिनिश्ड गुड मटेरियल है जो कि 2012 से 17 तक दिया गया है, दोनों का बिक्री में डिफरेंस आपको बताना है। देखिए जो ब्लू वाला दिखाई दे रहा है यह है इन्वेस्टेड, और जो येलो वाला दिखा रहा है यह है गुड फिनिश्ड है, ठीक है। सबसे पहले हम करते हैं इन्वेस्टेड वाला। इन्वेस्टेड वाला कितना है, 140 है प्लस में 250 है, इसके बाद है आपका 300, उसके बाद है 325, उसके बाद है 525, उसके बाद है 450। इसको जोड़ लेते हैं, ये है चार, ये पाँच, पाँच चार नौ, तीन बारह, तीन पंद्रह, दो सत्रह, एक अठारह, आगे कितना अठारह सौ आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखिए कैसे जोड़ेंगे इसको, पचास यहाँ पर है, पचास यहाँ पर है, सौ हो गया, और पच्चीस और पच्चीस कितना होता है, सौ होता है, तो सौ और सौ दो सौ और चालीस कितना हो गया, दो सौ चालीस। जब इसमें दो सौ चालीस को ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा बीस चालीस। इसका एवरेज पूछा है, आप यहाँ पर देखिए एवरेज पूछा है तो बटा में छः करेंगे क्योंकि छः है, एक दो तीन चार पाँच छः। जब इसको काटेंगे तो कितने बार में जाएगा, तीन और चार, तीन सौ चालीस बार में जाएगा, ठीक है। तो इसका एवरेज कितना आ गया, तीन सौ चालीस आ गया। अब उसी तरीके से हम क्या करेंगे, जो सेल फिनिश्ड गुड मटेरियल है उसको हम यहाँ पर ऐड करेंगे। जो फिनिश्ड गुड मटेरियल है, जो येलो वाला है, ये है दो सौ बीस, ये है कितना तीन सौ, उसके बाद है चार सौ पचहत्तर, इसके बाद है चार सौ, इसके बाद है छः सौ, इसके बाद है पाँच सौ पच्चीस। एक बात मैं यहाँ पर ऐड करना चाहूँगा, बहुत लोग देखते हैं 2012 और 17, तो ये जोड़ लेते हैं 2012 17 का। यहाँ पर देखिए टू लिखा है, 2012 टू 17 यानी कि 2012 से लेकर 17 तक जोड़ना है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। चलिए इसको ऐड करते हैं, छः और चार कितना होता है दस, दस पाँच कितना होता है पंद्रह, पंद्रह चार उन्नीस, उन्नीस तीन बाईस, बाईस दो कितना होता है, सॉरी उन्नीस तीन इक्कीस, उन्नीस तीन बाईस और बाईस दो कितना होता है चौबीस सौ, ये हो गया कितना आपका चौबीस सौ। इसके बाद जो डबल डिजिट है उसको हम ऐड कर लेते हैं, ये है आपका पचहत्तर और ये आपका पच्चीस, कितना हो जाएगा सौ, और ये है बीस, एक सौ बीस इसमें और ऐड होगा, ये कितना हो जाएगा आपका पच्चीस बीस, बटा में छः करेंगे, काटेंगे कितने बार में जाएगा छः चौबीस को चौबीस, छः तीन बारह, चार सौ बीस। अब देखिए जो फिनिश्ड गुड मटेरियल है वो चार सौ बीस आ गया और जो इन्वेस्टेड गुड मटेरियल है तीन सौ चालीस हो गया। तो इन दोनों का डिफरेंस हमसे पूछा है, इन दोनों के बिक्री का औसत के बीच का अंतर पूछा है। तीन सौ चालीस में कितना जोड़ेंगे कि चार सौ बीस आ जाए, तो साठ प्लस बीस यानी कि अस्सी जोड़ेंगे तो कितना जाएगा चार सौ बीस आ जाएगा। सो ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, अस्सी लाख का डिफरेंस है।